यूट्यूब ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ ज्योति सांगवान और आप देख रहे हैं Khabrain Abhi Tak. आज हम बात करेंगे गेस्ट टीचर्स की। हरियाणा के गेस्ट टीचर्स लगातार ये मांग कर रहे थे कि बीजेपी ने जो वादा किया, चुनाव से पहले जो दावा किया गया कि गेस्ट टीचर्स को पक्का कर दिया जाएगा, उस मांग को पूरा कर दीजिए, चूंकि तीन साल से ज्यादा बीजेपी सरकार को सत्ता में गुजर चुके हैं। एक बार फिर से बैठक हुई, चंडीगढ़ में यह बैठक की गई और इस बैठक में सहमति बनती नजर आई है। साथ ही सकारात्मक ये बैठक रही। तो अच्छी खबर ये गेस्ट टीचर्स के लिए कही जा सकती है कि समान काम समान वेतन, जो कि एक बड़ी मांग इनकी मानी जा सकती है, उसी मांग को लेकर चर्चा की गई और साथ ही एक हफ्ते बाद ये साफ कर दिया जाएगा कि मांग पर सहमति कितनी बनी। तो तमाम मांगे इनकी बनी हुई थी, जिनमें बड़ी मांग सबसे ये थी कि गेस्ट टीचर्स को पक्का किया जाए, क्योंकि फिलहाल के शिक्षा मंत्री और उस वक्त बीजेपी के प्रदेशाध्यक्ष रहे रामबिलास शर्मा जंतर मंतर पर पहुंचे थे। गेस्ट टीचर से बातचीत की गई थी और साफ कर दिया गया था कि बीजेपी के पास ऐसी पॉलिसी है कि गेस्ट टीचर्स को पक्का हम कर सकते हैं, पहली कलम से पक्का कर दिया जाएगा। तो लगातार गेस्ट टीचर्स ये पूछ रहे थे कि पहली कलम कहां गई है और पक्का कब किया जाएगा, समान काम समान वेतन क्यों नहीं दिया जा रहा, और भी कई मांगे थी जिनको लेकर सड़कों पर लगातार गेस्ट टीचर्स से एक बार फिर से मीटिंग हुई है। सीएम से भी ये लोग मुलाकात कर चुके हैं। अब अधिकारियों की बारी है कि अधिकारी साफ करें कि इनकी मांगों पर कब तक सहमति बन सकती है और मांगे कितनी सरकार मान सकती है। तो चंडीगढ़ की एक खबर आज के लिए अपने आप में बड़ी कही जा सकती है कि गेस्ट टीचर्स पर सबकी नजरें लगातार टिकी हुई थी। बीजेपी लगातार घिर रही थी कि जब वादा किया आपने तो पूरा उसे क्यों नहीं किया जा रहा, क्या घोषणा पत्र में जो चीजें शामिल की जाती हैं, जो वादे किए जाते हैं, कोई भी राजनीतिक दल उनके लिए गंभीर नहीं होता। और बीजेपी ने यूं ही कह दिया था कि गेस्ट टीचर्स को पक्का कर दिया जाएगा, उस पर सोचा जाना जरूरी क्यों नहीं। इसी कड़ी में ये बैठक हुई और गेस्ट टीचर्स के जो यूनियन रहे उनके पदाधिकारी इस बैठक में शामिल हुए। तो इसी मुद्दे को लेकर कि कितनी सहमति बन पाएगी और कितनी सकारात्मक ये बैठक रही, गेस्ट टीचर्स को कितनी उम्मीदें हैं अभी बाकी की सरकार 2019 करीब है, क्या चुनाव में जाने से पहले सरकार बड़ी मांगों को मान सकती है जो कि पक्का किए जाने की बात थी। हालांकि मामले में कानूनी पेच है, उसमें कोई दोराय नहीं, लेकिन समान काम समान वेतन की भी जो बड़ी मांग है क्या सरकार वो दे सकती है, उसको लेकर चर्चा करेंगे। पारस शर्मा हमारे साथ गेस्ट टीचर्स हैं चर्चा में और तीन गेस्ट टीचर्स को हमने बुलाया है जिनमें राजेंद्र शास्त्री भी शामिल हैं, साथ ही जितेंद्र थिलोड भी हमारे साथ इस चर्चा में है। स्वागत है आप सभी का। शर्मा जी, चूंकि पिछली चर्चा में भी आप रहे, एक बार फिर से इस बैठक के बाद आपसे चर्चा कर रहे हैं, कितनी उम्मीदें अब बन गई हैं सरकार से?
सबसे पहले तो मैं आप लोगों को स्पष्ट कर देना चाहता हूं कि समान काम समान वेतन की जो बात आज मुख्यमंत्री महोदय के हस्तक्षेप के बाद सिरे चढ़ी है, आज से पहले कोई भी फाइल पेंडिंग में नहीं थी, कोई फाइल पेंडिंग में या प्रोसेस में नहीं चल रही थी।
जी, हम्म, जी,
अब सारी बातों पर, सारे तथ्यों पर गहन मंथन चल रहा है और लगभग हरियाणा सरकार ये तय कर चुकी है कि हमें समान काम समान वेतन देना है।
हाँ। हम्म।
तो लेकिन हरियाणा सरकार के तपस्वी मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल खट्टर जी ने एक बात कही थी कि मैं सिद्धांत और उसूलों पर चलना वाला, चलने वाला व्यक्ति हूँ, मैं कानून कानून के अनुसार चलने वाला व्यक्ति हूँ।
जी।
मैं ये चाहता हूँ कि जब मैं पत्र जारी करूँ आप लोगों के लिए तो उसमें कोई पेश ना रहे, कोई कमी ना रहे।
हम्म।
मैं ये चाहता हूँ कि जो पत्र जारी किया जाए वो इम्प्लीमेंट हो।
जी।
मैं नहीं चाहता कि आप छः महीने तक उसे लेकर घूमते रहें, कोई उस पर ऑब्जेक्शन लगा दे। तो सारी कानून सम्मत बातों को ध्यान में रखते हुए मुख्यमंत्री जी ने अधिकारियों को आदेश किया था कि आप इनके साथ मीटिंग कीजिए और मीटिंग करके जो तथ्य हैं उनसे उनको लीजिए और सारे तथ्य हमने रखे।
हम्म। हाँ। जी। ठीक।
और आज हम जो डायरेक्टर महोदय के सामने जो तथ्य रखे गए, आदरणीय महोदय उन तथ्यों से लगभग संतुष्ट नजर आए और उन्होंने जो संबंधित विभाग है टीजीटी, पीजीटी, पीआरटी सभी को बुलाकर जो हमने फाइल थी, हमारी तथ्यों की फाइलें थी, वो सौंपी उन्हें और सात दिन का टाइम दिया कि आप सात दिन के अंदर अंदर सारी रिपोर्ट हमें दीजिए और शुक्रवार को दोबारा मीटिंग होनी है हमारी।
हम्म। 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 जी शास्त्री जी, जो सीएम ने सीएम की ओर से कहा गया, सीएम ने जो कहा कि पक्का ही काम करवाया जाएगा, मैं नहीं चाहता कि कोई भी कानूनी पेच फंसे इस मामले में। क्या लगता है कि पक्का काम सरकार आप लोगों के लिए कर देगी समान काम समान वेतन को लेकर?
देखिए, सरकार को हमारा जो समान काम समान वेतन का जो काम करना है उसमें कोई भी किसी भी प्रकार की कानूनी अड़चन नहीं है।
जी।
माननीय सर्वोच्च न्यायालय पहले ही इस प्रकार का आदेश पारित कर चुका है कि जो समान काम कर रहे हैं उनको समान काम वेतन दिया जाए।
हम्म।
तो हरियाणा सरकार को किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है।
जी।
और आज की जो मीटिंग हुई है, हमने हर कानूनी जो पहलू है जो हमारे पक्ष में बहुत मजबूती से माननीय जो हमारे शिक्षा निदेशक एलिमेंट्री राजनारायण कौशिक के समक्ष पेश किया है और उनको बिल्कुल पूरी तरह से कन्विंस किया है कि हमारा राइट बनता है, तो इसलिए कोई भी कानूनी दाव पेच इसमें नहीं है।
हाँ। हम्म। हम्म।
हम तो रेगुलर का राइट रखते हैं, क्योंकि रेगुलर का राइट तीन साल की पॉलिसी पिछली सरकार ने बनाई थी।
हम्म। जी। हम्म।
हम जिस पॉलिसी के आधार पर लगे थे उसी पॉलिसी के आधार पर हमारे बड़े भाई जो गेस्ट लेक्चरर कॉलेजेस में लगे थे वो भी रेगुलर हो चुके हैं।
जी। ठीक है जितेंद्र जी, क्या लगता है कि अब इस बात में विश्वास होगा कि देर आए दुरुस्त आए?
तो।
जितेंद्र जी।
हाँ जी, अभी तक तो देखिए मैडम जी, आज तक तो हम कच्चे कर्मचारी नहीं बने थे।
हम्म।
हमारी सत्रह फरवरी को मीटिंग हुई आदरणीय मुख्यमंत्री जी के साथ में, तो उन्होंने कहा कि हमने जो हरियाणा सरकार ने फैसला लिया है वो आउटसोर्सिंग पार्ट टू के लिए समान वेतन समान काम देने का लिया है, लेकिन आप तो कच्चे कर्मचारी हो ही नहीं।
हाँ। हाँ। हम्म।
आप पहले ये शो कीजिए आप पार्ट वन में हैं या आउटसोर्सिंग पार्ट टू में हैं।
ठीक है। हम्म।
तो आज की जो हमारी मीटिंग थी वो पार्ट टू में शो करने के लिए थी।
चर्चा कर रहे हैं Guest Teachers को लेकर, उनके संघर्ष को लेकर, उनकी उम्मीदों को लेकर, और एक बार फिर से जो विश्वास जागा है उसको लेकर मैना यादव भी हमारे साथ स्टूडियो में आ गई हैं। मैना जी, स्वागत है आपका इस चर्चा में, और साथ ही आपसे ये जानना चाहेंगे कि कितना मुश्किल ये सफर रहा।
बहुत मुश्किल रहा जी। बारह साल हो गए हमें सर्विस करते हुए, लेकिन फिर भी कहीं डिसलोकेट हो जाते हैं, कहीं इधर उधर जाते हैं।
जी।
एक लेडीज़ होते हुए तो बहुत मुश्किल है।
हम्म।
लेकिन आज हमारी सत्रह तारीख को फरवरी को हमारी सीएम साहब से मीटिंग हुई थी। उसके बाद उन्होंने कहा था कि भाई आप है सारी टर्म्स वगैरह सारी जो है समान काम समान वेतन है जो आपको उसकी कुछ टर्म्स हैं, उनमें उन्नीस बीस कुछ कमियां हैं, आप डायरेक्टर साहब से मिलिए और उनसे मिलने के बाद उन्नीस बीस जो कमी है उसको दूर किया जाएगा।
हाँ। हम्म। हम्म। जी।
तो आज हमारी सभी गेस्ट साथी भाई और बहन मेरे साथ गए और हमने वहाँ डायरेक्टर साहब से मीटिंग की। उन्होंने हमसे पूछा जो भी उन्नीस बीस थी पूर्ण अच्छी तरीके से, लेकिन अभी भी कुछ है हम पॉजिटिव नहीं कह सकते ऐसा कुछ भी।
हम्म। पॉजिटिव नहीं कह सकते।
हाँ जी, क्योंकि सरकार आए दिन जी हमें ना टाइम आगे आगे बढ़ा रही है कि भाई फ्राई नेक्स्ट फ्राइडे का नाम लिया है, तो इतना लंबा क्यों?
हम्म। हाँ।
जब हमने कन्विंस करवा कर दिया, सारे मेरे बहन भाई वहाँ बैठे थे, सारे अतिथि अध्यापक वहाँ बैठे थे जी, उसके बावजूद भी कि कह रहे नेक्स्ट फ्राइडे को, जबकि सब कुछ कन्विंस हो गई थी, हमारे जो डायरेक्टर साहब हैं उनको बिल्कुल क्लियर हो गई थी हर चीज़, फिर उसके बावजूद भी बताओ आगे करने का।
हम्म। हम्म। जी। उसके पीछे क्या कारण हो सकता है कि डिले अगर किया जा रहा है तो क्या कारण?
अब ये जी सरकारी अधिकारी या सरकार जाने क्या है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है कि हम उसमें समान काम समान वेतन में हम नहीं आते या उसमें कुछ कमी है, ऐसा कुछ नहीं है जी।
हम्म। हम्म। जी।
ये सरकार
पारस शर्मा जी, अगर सरकार देरी कर रही है तो क्यों?
सर, मैंने पहले भी कहा था कि आदरणीय मुख्यमंत्री महोदय ये चाहते हैं कि जब पत्र जारी हो तो उसमें कोई कमी ना रहे किसी तरह की।
हम्म। जी।
हमने आदरणीय राजनारायण कौशिक जी ने बड़े ध्यान से हमारी बातें सुनी और वो बोले मैं इसका पूर्णतः अवलोकन करवा लेता हूँ और अवलोकन करने में थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि का-, कार्य और भी होता है डिपार्टमेंट में।
हम्म। हम्म। नहीं, क्या तीन साल से ज्यादा हो चुके हैं, अवलोकन होने में इतना टाइम लगेगा कि एक सरकार अपना कार्यकाल पूरा कर जाएगी?
आ, मैं आपको बता दूं कि आज से पहले मुख्यमंत्री जी के संज्ञान में ये मामला था ही नहीं, कोई फाइल प्रोसेस में थी ही नहीं।
हम्म। हम्म।
बहन जी के मुंडन के बाद ये मुख्यमंत्री जी के संज्ञान में आया है।
हम्म।
सरकार मान के ही नहीं चल रही थी हमें कि इन्हें समान काम समान वेतन दिया भी जा सकता है, नहीं दिया जा सकता है, ऐसी कोई मंशा थी नहीं।
हम्म।
अब सरकार के संज्ञान में आया है और हम आशा करते हैं कि सात दिन में जो रिजल्ट है वो अच्छा रहेगा, क्योंकि जो सुखविंदर बरसाना जी जो हमारे कोर्ट कमेटी के हैं, उन्होंने अपना पक्ष इतनी मजबूती से रखा कि मुख्यमंत्री जी से बहुत संतुष्ट नजर आए उनकी बातों से, उन जो उन्होंने पक्ष रखा, और डायरेक्टर महोदय भी पूरी तरह संतुष्ट नजर आए।
हम्म। मैना जी, एक दिव्यांग महिला आप हैं, हालांकि एक महिला होने के नाते मैं भी इस दर्द को समझ सकती हूं कि मुंडन आपकी ओर से करवाया गया, क्या अब जाकर सरकार जागी है, बैठकों के लिए बुलाया जाता है, आश्वासन एक दिया जाता है इस बलिदान के बाद? मैना जी।
हाँ जी, दिया आश्वासन तो दिया जी, पर जितना ये जो मैंने कदम उठाया है अपने सोलह हज़ार पंद्रह हज़ार गेस्ट साथियों के लिए, लेकिन इस कदम का मुझे है ना अभी तक पूर्ण रूप से मैं ये कह नहीं सकती कि भाई हमें कुछ मिला है या मेरी आत्मा को या मेरे मन को जो है कि भाई मैं हाँ है भी मेरे बलिदान कामयाब हो गया।
हम्म। हाँ। कोई कड़ा आश्वासन, ठोस आश्वासन कोई इस तरह का नहीं दिया गया आप लोगों को?
बिल्कुल हाँ जी, अब ये जो सरकार है, जो कर्मचारी हैं, अधिकारी हैं, ये आगे जो कर रहे हैं ना जी, ये ये कहीं ना कहीं मुझे लगता है सरकार अधिकारियों में कहीं कहीं नीयत में कुछ ना कुछ है जी।
हाँ। राजेंद्र शास्त्री जी, नीयत में कोई दिक्कत परेशानी कहीं ना कहीं है, जिस तरह से डिले किया जा रहा है और कोई बड़ा ठोस आश्वासन भी नहीं दिया गया, फिर क्या मान लिया जाए कि बैठक सकारात्मक रही?
देखिए, आज हमने माननीय डायरेक्टर महोदय को ये कहा था कि आपके कुछ अधिकारी आज आपके पास बैठे हैं, यदि कोई अधिकारी आपका कर्मचारी मौके पर नहीं है उनको बुला लीजिए, यदि उनका भी कोई डाउट है हम उनका भी डाउट क्लियर कर देंगे।
हम्म। जी। हम्म।
तो इस समय को थोड़ा सा कम कीजिए, क्योंकि हरियाणा प्रदेश के सभी Guest Teacher बहुत बड़ी आशा की दृष्टि से आज की मीटिंग के प्रति नज़र गड़ाए हुए बैठे हैं और उनको बहुत बड़ी आशा है कि आज कुछ न कुछ सरकार और अधिकारी मिलकर कोई ना कोई फैसला बहुत बढ़िया लेंगे।
हम्म। हम्म।
तो आप एक सप्ताह का समय अधिक है, ये कम कीजिए और एक सकारात्मक रूप से आप पहल कीजिए।
हम्म। जी।
और जो एक आईएएस अधिकारी जब संतुष्ट हो गया तो निचले जो सुप्रिटेंडेंट क्लरिकल जो स्टाफ है उनको सेटिस्फाई होने की आवश्यकता हमारी समझ से परे है, क्योंकि जब उच्च अधिकारी जो पूरे सिस्टम को, डिपार्टमेंट को चला रहे हैं वो सेटिस्फाई हैं।
हाँ। हम्म। हाँ। बिल्कुल, उच्चाधिकारी अगर हरी झंडी दे देते हैं अपने लेवल पर, अपने लेवल पर क्लरिकल जो लोग काम करते हैं वो कितना बड़ा रोड़ा अटका सकते हैं।
हाँ। हाँ।
पारस शर्मा जी, आप पिछली चर्चा में रखे थे, आपकी ओर से कहा गया कि अधिकारी जो है वो कहीं ना कहीं भ्रमित कर रहे हैं, क्या इस बार भी ये चीजें हो सकती हैं?
अब की बार मुझे ये बात नज़र नहीं आई। डायरेक्टर महोदय ने हमारी बात बड़े गौर से सुनी और जो जो पॉइंट हम बता रहे थे तथ्यों के साथ बड़ी गहराई से उन्होंने अवलोकन किया, पूरा टाइम दिया हमें।
हम्म। जी।
तो मुझे लग रहा है कि डायरेक्टर महोदय एक बार इसका और अवलोकन करवाना चाहते हैं, जो डिपार्टमेंट के अधिकारी हैं, पीजीटी टीजीटी को देखते हैं जो, और मुझे पूरी आशा ही नहीं विश्वास है, क्योंकि मुख्यमंत्री अपनी ब्रांड एडवर्टाइजिंग होती है उसमें कह चुके हैं कि हम चौदह हज़ार जो Guest Teacher हैं उनको समान काम समान वेतन हमने दे दिया है।
हम्म। हाँ। हम्म। राजेंद्र शास्त्री जी, समान काम समान वेतन को लेकर तो चर्चा कर ली, क्या पक्का किए जाने को लेकर भी कोई बातचीत?
देखिए, हरियाणा अतिथि अध्यापक संघ लगातार जब से Guest Teacher लगे हैं तभी से Guest Teacher के पक्के होने की आवाज़ अपने धरने प्रदर्शन आंदोलनों से उठा रहा है।
हम्म। हम्म।
लगातार जो आवाज़ है वो उठाई जा रही है और पिछली चाहे वो हुड्डा सरकार रही हो चाहे वर्तमान सरकार हो, लगातार हम प्रयासरत हैं कि हरियाणा प्रदेश के सभी Guest Teacher नियमित की पूरी शर्तें करते हैं और वो नियमित किए जाएं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हमने पिछली सरकार में भी बहुत बड़े आंदोलन दिल्ली में जंतर मंतर पर जाकर भी किए थे। उस समय के जो माननीय मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी थे वो खुद जूस पिलाकर आए थे।
हम्म।
उन्होंने कहा था कि हाँ मैं चंडीगढ़ में जाके वार्ता करके आपका काम कर दूंगा।
हाँ।
उन्होंने यहाँ तक भी कहा था कि भी पक्का नहीं कर सका तो पक्के से कम भी नहीं रहने दूंगा, लेकिन वहां पर भी
पक्के से कम नहीं रहने देंगे। जितेंद्र जी, आप बताइए, क्या किसी तरह की अलग-अलग यूनियन है आप लोगों के, अलग-अलग संगठन हैं जो कि एक ही मांग को लेकर, एक ही मंजिल को लेकर अलग-अलग लड़ाई लड़ रहे हैं, जो कि पिछली बैठक के दौरान देखने को मिला?
देखिए मैम जी, Guest Teacher एक था पहले भी और Guest Teacher आज भी एक है।
हम्म।
इससे पहले नेतृत्व अपने राजेंद्र भाई कर रहे थे, आज
हम्म।
कर रहे हैं अब भी,
के दिन पारस शर्मा जी कर रहे हैं,
जी,
ये गलत बोल रहे हैं।
लेकिन Guest Teacher पहले भी एक था।
ये गलत बोल रहे हैं, ये ये समझना है सर, क्योंकि दर्शक भी इसको जानना चाहते हैं। एक तरफ सरकार है, दूसरी तरफ सारे गेस्ट टीचर्स हैं, और गेस्ट टीचर्स भी एक ही लड़ाई को लेकर क्या अलग-अलग चल रही हैं फिलहाल?
राजेंद्र जी कच्चे कर्मचारियों के भी अध्यक्ष हैं इस समय, कच्चे
हाँ,
देखिए देखिए पैनल पर भी हुई, थोड़ी चीज
कर्मचारियों की लड़ाई लड़ रहे हैं।
हाँ जी।
निकल कर सामने आई जी।
तो जो हमने ये संगठन बनाया है, गेस्ट टीचरों की आवाज़ पर बनाया है।
हम्म।
Guest Teacher ये कह रहे थे कि पिछले साढ़े तीन साल से हमें कोई उपलब्धि नहीं मिली।
हम्म।
यद्यपि समय समय पर मुख्यमंत्री जी ने और खुल, खुल्लर जी ने पैंतीस सौ इक्यासी के मामले में, दूसरे मामलों में हमारी सहायता की है, लेकिन जो उपलब्धि होनी चाहिए थी रेगुलाइजेशन की, समान काम समान वेतन की, वो नहीं मिली।
हाँ। जी। हम्म। हम्म।
तो Guest Teacher में एक रोष था, एक लावा था, और Guest Teacher चाहते थे कि
ठीक है, रोष एक था। मैना यादव जी आएँगे
मैं मैं बताता हूँ।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
आपके पास, आपने मुंडन करवाया, पहले से जानकारी थी, क्या किसी ने भी रोकने की कोशिश नहीं की?
जी, मेरे जितने भी गेस्ट अतिथि अध्यापक हैं, जितने भी बहन भाई, उन्होंने पूरी कोशिश की कि सरकार की तरफ से जी बिल्कुल अनाउंसमेंट हो चुका था, पहले बता दिया गया था कि भी आने वाले समय में इस तारीख को हमारा वहाँ धरना होगा, प्रदर्शन होगा और सामूहिक रूप से हमारी जो महिलाएँ हैं वो मुंडन करवाएंगी, सबको सूचित कर दिया गया था।
नहीं, सरकारी किसी नुमाइंदे ने। जी। हम्म।
लेकिन सरकार की तरफ से किसी भी
हम्म।
खून से लेटर भी लिखे प्रधानमंत्री
क्या
खून से
को।
विपक्षी दल की ओर से कि इनेलो के कार्यकर्ता नेता पहुंचे हों, कांग्रेस के नेता आए हों, कोई नहीं पहुंचा?
ना जी बिल्कुल ना जी, कोई नहीं पहुंचा वहाँ, कोई भी करनाल से कहीं भी कोई भी कोई भी कर्मचारी या अधिकारी, प्रशासनिक अधिकारी या हमारे जो एमएलए एमपी हैं, जो भी कोई नहीं आया जी।
हम्म। कोई नहीं आया।
किसी ने भी इस तरीके की अनहोनी एक जो प्रथा काफ़ी सालों से बंद हो, हो गई थी उसको देखिए जी।
बिल्कुल।
और मेरे सर पे तो जो मेरे हस्बैंड है वो भी नहीं है, तो वही घटना जो बिल्कुल जो मेरे को डेढ़ साल पहले थी वो तुरंत मुझे मेरे बच्चे को दोबारा से इस सरकार की गलत नीतियों की वजह से आज हमें ये कदम उठाना पड़ा।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल से हम्म।
लेकिन उसके बावजूद भी आज मीटिंग हुई, लेकिन इस मीटिंग में भी सारा सब कुछ कन्विंस करवा दिया गया हमारे अतिथि अध्यापकों के द्वारा, जितने भी वहाँ बैठे थे मीटिंग में पंद्रह सोलह, उनके द्वारा एक एक पॉइंट टू पॉइंट उनको क्लियर करवा दिया गया कौशिक साहब को, पूर्ण रूप से जयनारायण जी को।
जी। क्लियर कर दिया गया। हाँ।
लेकिन उसके बावजूद भी उन्होंने टाइम आगे ये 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 बताइए, अब आप बताइए ज्योति मैम जी, ये कहाँ का न्याय है?
हम्म।
आगे बढ़ते जा रहे हैं जा रहे हैं कि भाई अगले नेक्स्ट फ्राइडे को, अगले नेक्स्ट फ्राइडे को, जबकि बाहर हमारे सोलह हज़ार जो बेचारे आस लगाए बैठे हैं कि आज कुछ मिलेगा, आज तो ज़रूर मिलेगा।
हम्म।
अब बताइए सरकार की नीयत में कहीं ना कहीं खोट है या क्या नीयत है?
हाँ। हम्म। आपने मुंडन करवा लिया, क्या उसके बाद भी किसी तरह का कांटेक्ट आपसे नहीं किया गया सरकार की ओर से, व्यक्तिगत तौर पे आपसे ही नहीं किया गया?
बिल्कुल जी नहीं, बिल्कुल जी, बिल्कुल कोई नहीं, नहीं जी बिल्कुल कोई नहीं किसी तरीके का।
जी देखिए, चीजें परेशान जरूर करती हैं कि महिला अगर मुंडन करवाती है, एक शहीद की दिव्यांगना जो है पत्नी, वो मुंडन करवाती है, उसका बच्चा मुंडन करवाता है, ना सरकार रोकने की कोशिश करती है, जो विपक्ष जनता का हितकारी होने का दावा करता है ना वो रोकने की कोशिश करता है, और ना ही मैना यादव से व्यक्तिगत तौर पर किसी तरह का संपर्क किए जाने की कोशिश करती है। शर्मनाक जरूर है ये अपने आप में। चर्चा में आगे बढ़ेंगे। राजेंद्र शास्त्री जी, आप कुछ कह रहे थे और आपकी ओर से कहा गया कि एक होकर हम लड़ाई लड़ रहे हैं, लेकिन आज की जो बैठक हो गई क्या उसे मील का पत्थर मान लिया जाए?
मैं हाँ। देखिए, मैं एक तो ये क्लियर कर देना चाहता हूँ, मैं हरियाणा अतिथि अध्यापक संघ जिसका रजिस्टर नंबर 22 है उसका प्रदेश अध्यक्ष हूँ, और हम यहाँ कोई राजनीतिक वर्चस्व की लड़ाई नहीं लड़ रहे हैं।
हम्म। हाँ।
हरियाणा प्रदेश के तमाम गेस्ट टीचरों के हित की लड़ाई लड़ रहे हैं।
और लड़ते रहेंगे जब तक वो नियमित नहीं होते।
हम्म।
तो हरियाणा अतिथि अध्यापक संघ की शुरू से ही मांग रही है हरियाणा प्रदेश के गेस्ट टीचरों को रेगुलर करने की।
हम्म। जी।
और यदि सरकार को बार बार कहा गया है, अब भी हमारे धरने चले हुए हैं चार मंडलों में, और वो धरने तब तक चलते रहेंगे जब तक हरियाणा प्रदेश का एक एक अतिथि अध्यापक रेगुलर नहीं होता।
हाँ। हम्म।
शास्त्री जी मैं आपके बीच बीच में कब
क्योंकि हमने प्लीज प्लीज मैम,
जी नहीं, एक बार मैना यादव बोलेंगे,
तक कब तक
जब तक हम्म,
मैना यादव जी बोले दीजिए।
ज्योति मैम कब तक चलेगा? आप मुझे बताइए, लिमिट होती है हर चीज की।
हाँ मैं यही कहता हूँ, हाँ
बिल्कुल बिल्कुल।
सरकार को कितने साल हो गए इस भाजपा सरकार को आए
मैं यही यही
शास्त्री जी आएँगे
हुए, आप ये बताइए जी
मैं मैं यही
आपके पास, एक बार के लिए
कितने साल?
बताना चाहता हूँ मैं, हाँ
मैना यादव को सुनिए। मैना यादव जी बोलिए बोलिए।
नहीं सर मेरी बात सुनिए शास्त्री जी, कितने दिन धरने चलाएंगे हम?
हम्म।
आ, ये स्टेप मेरे को इस सरकार की तीन साल इसकी पॉलि इसको टाइम पीरियड हो गया पूरा कि भाई इनका वादा था इनका भाजपा सरकार का कि भी हम पहली कलम से पक्का करेंगे, उसके बावजूद भी हमने इनके तीन साल पीरियड हमने निकाल दिए, उसके बावजूद भी अब कब तक हम धरना करेंगे?
हम्म। हम्म। हम्म।
हम अपना हक मांग रहे हैं जी,
हम्म।
हाँ
जहां हम बैठे हैं वो सेशन पोस्ट पे बैठे हैं हमारा,
तो मैं वही
हम्म।
तो
बताना चाहता हूँ
हम्म।
अब धरना नियमित
मैं,
जितेंद्र
का तो है ही
हाँ
जिलोट जी
है, लेकिन आज तो हमारा जी समान काम समान वेतन का था ना,
मैं वही, हाँ
ठीक है,
नियमित का तो
तो मैं मैडम यही बात बता देना चाहता हूँ आपको कि हमारा जो
बातें बातें ये भी है सर जितेंद्र जी जल्दी बात पूरी कीजिए, एक ही मिनट हमारे पास है।
देखो
आज का जो मांग समान काम समान वेतन के लिए मुख्यमंत्री जी ने कहा था कि समान काम समान वेतन तो अभी दे देते हैं,
हम्म। हम्म। क्या ऐसा
फिर मिला
यदि कोई
कुछ है कि
कहाँ सर, मिला कहाँ,
हाँ
रेगुलराइज आप लोग नहीं किए
ये
तो जो
जा सकते?
बताइए मिला कहाँ ज्योति मैम, मिला कहाँ
नहीं मिला, जो नहीं,
मिला
हमारे,
जो नहीं मिला,
कहाँ, सवाल है ये।
मिला कहाँ भाई?
हम हम
हाँ
सीएम साहब ने कह दिया, फिर उस अधिकारियों ने उस बात को बताओ कहाँ
चर्चा भी इसी, बिल्कुल
आज से पहले कभी इस विषय पर चर्चा तो हुई होगी, लेकिन कोई फाइल पेंडिंग में नहीं थी।
व्यवहारिक रूप में लागू किया क्या?
ये भी हरियाणा अतिथि अध्यापक संघ रजिस्ट्रेशन नंबर बाईस के लिए बहुत शर्म की बात रही है कि साढ़े तीन
नहीं, ये
नहीं।
साल
शर्म की बात यहाँ लड़ने के लिए
देखिए ये आप
देखिए ज्योति जी,
हम यहाँ आपस में
लोगों की भी लड़ाई है, दर्शक इसे समझ
विवाद
विवाद करने के लिए
रहे हैं सर,
के लिए नहीं आए हम, तो तभी
नहीं आए।
दर्शक इसको भी
हमें खड़ा होना पड़ा
देखिए
समझते हैं कि आप
Guest Teacher की
हमारे
लोगों की जो
आवाज पर।
भाई बहन हमें
भीतरी राजनीति है, सुनिए एक बार
आप तो शास्त्री खड़ा यही
भेद
के लिए, कद की
करते रहे
ये है कि हम
लड़ाई आप लोगों में भी है, फिर तो वर्चस्व की लड़ाई
कि जो भी आवाज उठाता था उसको निकालते रहे आप संगठन से,
हम हम यहाँ
आप लोग भी कर रहे हैं।
आपका ये काम था।
एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए नहीं आए।
क्या ऐसा भी है? सुनिए शास्त्री साहब, शास्त्री साहब सुनिए, ये बताइए क्या ऐसा है कि गेस्ट टीचर्स को जानकारी है कि पक्के तो आप लोग किए ही नहीं जा सकते?
हाँ, हम यहाँ हरियाणा प्रदेश की जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, हम हम यहाँ
क्या ऐसा? सुनिए सर, सुनिए, एक ही मिनट है।
नहीं, नहीं मैम, पक्का किए जा सकते हैं,
सरकार के लिए, हाँ
किया जा सकता है
बिल्कुल बिल्कुल जी।
हाँ
जब हमारी
कि आप लोग पक्के नहीं किए जा सकते, लेकिन समान काम समान वेतन ले लीजिए, चूंकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, वो भी एक इंतजार के बाद
नहीं जी, नहीं नहीं जी, समान काम समान वेतन भी हम ले सकते हैं, परमानेंट भी हो सकते हैं मैम, हम सब
पक्के भी हो सकते हो, पक्का भी किया जा सकता है।
बिल्कुल
ठीक है, सरकार
बिल्कुल जी, सारे टर्म्स पूरी
किया जा सकता है,
की मंशा,
कर,
बिल्कुल।
सरकार की मंशा
सारे टर्म्स पूरी करते हैं मैम हम
देखिए मैम जी,
देखिए हरियाणा
सारे रूल्स के अनुसार,
इस विषय में बताऊंगा आपको, हम हम आपको
प्रदेश का तमाम गेस्ट टीचर तमाम शर्तें पूरी करता है
सारे
बताएंगे।
ठीक
रेगुलराइजेशन की।
परमानेंट हो
है, आप लोग शर्तें पूरी
यदि सरकार
सकते हैं मैम जी।
करते हैं। जी सर जी, देखिए बहुत
की मंशा में खोट नहीं है तो हमें नियमित, जब कॉलेज के।
ज्योति ज्योति मैम जी,
शुक्रिया, बहुत शुक्रिया सर, समय नहीं आगे चर्चा के लिए, एक बार फिर से चर्चा तब करेंगे जब एक और बैठक होगी और कुछ निकल कर इसमें आएगा।
नहीं मैम जी, एक आधा मिनट मैं लेना चाहता हूँ।
शुक्रिया सभी का इस चर्चा में बने रहने के लिए। तो चर्चा आज हम लोगों ने ये की कि एक बैठक की गई और उस बैठक में कितना सकारात्मक गेस्ट टीचर्स के लिए चर्चा हो पाई और कितनी उम्मीदें बन पाई।
एक एक।
साथ ही Guest Teacher जो कह रहे हैं कि पक्का किया जा सकता है, सरकार की मंशा होनी जरूरी है, उसमें सरकार कितनी गंभीर होगी। फिलहाल दीजिए इजाजत, नमस्कार।